जय हिंद साथियों, welcome to future drops education. तो आज भी जो अपनी करंट अफेयर की क्लास है, शुरुआत करते हैं नवंबर माह के जो भी करंट अफेयर्स हैं, जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, उन पे अपने आज चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले देखिए दिवस का जो महत्वपूर्ण जो दिवस है उनके बारे में अगर चर्चा करें तो देखिए एक नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। एक नवंबर को कौन सा मनाया जाता है? विश्व शाकाहारी दिवस मनाया जाता है। सात नवंबर को कौन सा मनाया जाता है? राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? सात नवंबर को मनाया जाता है। उसके बाद दस नवंबर को कौन सा मनाया जाता है? शांति और विकास के लिए क्या है? विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये अगर बात करें शांति और विकास और एजुकेशन, तो आपको पता है क्या नाम आता है? यूनेस्को नाम आता है। क्या नाम आता है? यूनेस्को नाम आता है। यूनेस्को नाम आता है। यूनेस्को की बात करें, अगर स्थापना की बात करें, स्थापना स्थापना की बात करें तो कब होती है? 16 नवंबर को स्थापना होती है, 1945 को स्थापना होती है। ये बात भी आप ध्यान रख सकते हैं। अगर मुख्यालय की बात करें तो कहाँ है? पेरिस फ्रांस के अंदर मुख्यालय है। कहाँ है? पेरिस फ्रांस के अंदर है। और वर्तमान जो अध्यक्ष है आंद्रे ओजोले, इसके क्या है? वर्तमान अध्यक्ष है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए इसके बाद अपने बात करें, देखिए चौदह नवंबर बात करें तो बाल दिवस मनाया जाता है। बाल दिवस मनाया जाता है तो अठारह सौ नवासी, अठारह सौ नवासी याद रख लेना। कौन सा? अठारह सौ नवासी, एट नाइन याद रख लेना। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के पहले क्या थे? प्रधानमंत्री थे, याद रख लेना। उन्हीं के जन्म अवसर पर क्या मनाया जाता है? यानी कि चौदह नवंबर को क्या मनाया जाता है? बाल दिवस मनाया जाता है। ये बात आप ध्यान रख लेना। फिर उसके बाद अगर बात करें तो पंद्रह जो नवंबर को क्या मनाया जाता है? जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस मनाया जाता है? जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता है। उन्नीस नवंबर की बात करें तो उन्नीस नवंबर को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष दिवस पुरुषों के लिए दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? उन्नीस नवंबर को मनाया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है तो आठ मार्च को मनाया जाता है। अच्छा, महिला आ गई, पुरुष आ गए, बाल आ गए, तो अब क्या आएगा? अब आएगी अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। बालिका दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर बात करें कि एक अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, सॉरी दो अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो दो अक्टूबर को एक तो आपको पता है अपने गांधी दिवस मनाया जाता है, और दूसरा अगर बात करें तो कौन सा? अहिंसा दिवस मनाया जाता है। अहिंसा अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? 2 अक्टूबर। 5 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? गुरुजी गुरुजी मनाया जाता है। क्या? यानी कि विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। आपको पता है अपनी थल, जल और क्या है? वायु। तो वायु सेना के लिए कौन सा दिवस मनाया जाता है? 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी। अच्छा चलो एक दिवस जो महत्वपूर्ण है उनकी भी बात कर लेते हैं। 21 फरवरी, क्या 21 फरवरी को क्या मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। अच्छा एक और अगर फैक्ट्स याद रखना है तो उसकी बात करें तो क्या है, 21 फरवरी को क्या मनाया जाता है? 21 फरवरी को ही राज, राजस्थानी भाषा दिवस मनाया जाता है। राजस्थानी भाषा दिवस मनाया जाता है। 30 मार्च को क्या मनाया जाता है? राजस्थान, जो राजस्थान क्या है, स्थापना दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है। चलिए अगर बात करें, अगर इसमें से सात माइनस कर दें तो आपको क्या है, 21 में से सात माइनस कर दो तो एक जो दिवस आता है कुटाई दिवस आता है। कौन सा? बेलन कुटाई दिवस, यानी कि बेलन टाई डे दिवस आता है। चलिए इसके बाद अपने बात करते हैं नेक्स्ट। चलिए एक देखिए 21 नवंबर को कौन सा मनाया जाता है? विश्व रेडियो दिवस सॉरी विश्व टेलीविजन दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस? टेलीविजन दिवस। टेलीविजन, टेलीविजन का आविष्कार की बात करें, रॉयल इंस्टीट्यूट याद रख लेना, रॉयल इंस्टीट्यूट याद रख लेना। और अच्छा कब कब? जनवरी 1925 में बीएड ने लंदन में कौन सा इंस्टीट्यूट था अभी बताया, रॉयल इंस्टीट्यूट में क्या है, सार्वजनिक रूप से क्या है, टेलीविजन को क्या है, आविष्कार का क्या किया था, प्रदर्शन किया था। ये देखो तुम टीवी देखो, क्या देखो, टीवी देखो, टेलीविजन देखो, और ये टेलीविजन क्या है, क्रांति साबित हुई थी। ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलिए ये अपने जो नवंबर के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की बात कर ले। अब देखिए अपने बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण जो संस्थान है और व्यक्तित्व है, सारी की सारी बातें करेंगे नवंबर से लेके, और नवंबर का पूरा का पूरा क्या है अपने सार निचोड़ेंगे और साथ में क्या है फैक्ट्स भी देखेंगे। क्या देखेंगे? फैक्ट्स भी देखेंगे। तो अंत तक बने रहिए। करते हैं अब अपने बात करते हैं भारत के प्रमुख कृषि अनुसंधान केंद्रों की बात कर लेते हैं। अच्छा सबसे पहले कौन सा आ गया? केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र। इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? वो कटक के अंदर है। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? तो बताओ कौन सा है, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? नागपुर में है। राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र भी बता दो कहाँ है, तो ये बीकानेर के अंदर है। अच्छा जोहड़ बीड़ बीकानेर के अंतर्गत आता है। भारतीय भारतीय गन्ना अनुसंधान केंद्र ये कहाँ है? लखनऊ में है। कहाँ है? लखनऊ में है। अच्छा केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है? शिमला, शिमला वाले आलू लेके आ गए। अच्छा, राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र की बात करें तो ये कहाँ है? जोरहट के अंदर है। कहाँ? जोरहट के अंदर है। ये बात आपको ध्यान है। देखिए अगर बात करें राष्ट्रीय कॉफी अनुसंधान तो चिकमंगलूर के अंदर है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। केंद्रीय रेशम अनुसंधान केंद्र, रेशम का रुमाल कहाँ से मिलता है? मैसूर से मिलता है। कहाँ से मिलता है? मैसूर से मिलता है। फिर बात आई जो केंद्रीय कृषि मौसम विज्ञान है, मौसम विज्ञान, मौसम विज्ञान का मतलब हो गया वेदर बताएगा। क्या बताएगा? वेदर बताएगा कितना टेम्परेचर हो गया। तो ये कहाँ है? पूना के अंदर है। कहाँ के है? पूना के अंदर। अच्छा, एक क्वेश्चन और बनता है। अच्छा, वो क्या बनता है? अमृत क्रांति का संबंध कहाँ किससे है? किस जो अमृत क्रांति है किससे संबंधित है? तो बताइए कौन सा है? तो वो है नदी जोड़ो। क्या जोड़ो? नदी जोड़ो परियोजना से संबंधित है। अच्छा, गोल क्रांति, गोल गोल लाडू, तो लाडू का संबंध किससे? आलू से है। गोल क्रांति सिर्फ गोल लाडू ही नहीं होता, आलू होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद अगर बात करें तो भूरी क्रांति, भूरी क्रांति, भूरी उर्वरक, उर्वरक क्रांति उत्पादन से संबंधित है। कौन सी? भूरी क्रांति। फिर आता है रजत क्रांति। रजत क्रांति, रजत, रजत का बात आ जाए तो क्या आएगा? अंडे उत्पादन से संबंधित है। देखिए एक क्वेश्चन मेरे दिमाग के हैं, अगर आपसे मैं पूछूं कि कोयले की कितनी किस्में होती हैं और उसके अंदर कार्बन की जो मात्रा है वो कितनी है, मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख दिए। मैं कोयले की किस्मों के नाम बता देता हूं। कोयलों की अगर किस्मों की बात करें तो कौन कौन सी हो जाएगी? एंथ्रेसाइट, बिटुमिन्स, लिग्नाइट और पीट हो जाएगी। आप क्या है कमेंट बॉक्स में मेरे को कार्बन की मात्रा बताइए। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है? सबसे आसान क्वेश्चन है और इसको आर से क्या किसी भी के अंदर भी पूछ लिया जाता है। इधर परसेंटेज दे दिया जाएगा और इधर क्या है, कोयले की किस्में दी जाएगी। चलिए इसके बाद अगर अपने बात करें तो देखिए आजकल क्या है, आपको पता है ट्रॉफी से संबंधित भी क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलते हैं, चाहे वो एसएससी जीडी हो, कांस्टेबल हो, आरएस हो, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो, ट्रॉफी से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। तो अपने क्लास के अंदर उसका भी रिवाइज कर लेंगे ताकि अपने को कोई प्रॉब्लम ना हो। अच्छा, मैं आपसे पूछूं फुटबॉल से संबंधित ट्रॉफी कौन सी है, तो बताइए कौन सी ट्रॉफी है। अगर बात करें डीसीएम ट्रॉफी तो वो किससे संबंधित है? वो फुटबॉल से संबंधित है। सर आतुष, आशुतोष राणा ट्रॉफी किससे संबंधित है? तो वो किससे? फुटबॉल से। संतोष ट्रॉफी, संतोष ट्रॉफी भी किससे संबंधित है? तो वो फुटबॉल से। अच्छा, आगा खां ट्रॉफी, आगा खां ट्रॉफी किससे संबंधित है? तो हॉकी से है, हॉकी से है। और अगर बात करें, एक नाम आता है महाराणा रणजीत सिंह ट्रॉफी का, तो वो भी किससे संबंधित है? वो भी किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। चलिए चलिए तो अब आप देखिए अपने प्रत्येक क्लास के अंदर एक जो राज्य है उसका विवरण, बेसिक नॉलेज पूरी की पूरी अपने समझेंगे, जिससे क्या अपने टोटल जो राज्य है 28 के 28 और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं सारों की सारों की अपने बात करेंगे। चलिए तो आज का जो अपना है वो है राजस्थान। राजस्थान मारो राजस्थान। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं राजस्थान की बात करें, राज्य का क्या नाम है? राजस्थान। और ये भारत का सबसे बड़ा है, ये याद रखना है। सबसे छोटा गोवा है। राजधानी कौन सी है? तो राजधानी जयपुर है। अच्छा, सीएम कौन है? सीएम कौन है? तो अशोक गहलोत है। अभी वर्तमान में सीएम कौन है? अशोक गहलोत है। कौन है? अशोक गहलोत। अगर बात आ जाए अगर अपने राज्यपाल की, तो राज्यपाल कौन है? राज्यपाल कौन है? अच्छा, मेरे को ये बताइए राज्यपाल के लिए संविधान में कौन सा अनुच्छेद है? तो ये मेरे को आप बात बता दीजिए। अच्छा, राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र है। कलराज मिश्र, चलिए मिश्र ये राज्यपाल है। अच्छा, जनसंख्या घनत्व की बात करें तो 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर क्या है? घनत्व है। लिंगानुपात की बात करें तो 928 जो महिलाएं हैं कितने पर? 1000 पर है दोस्तों। अच्छा, राज्य की स्थापना, स्थापना कब होती है? स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 30 मार्च को मनाया जाता है। अच्छा, राज्य भाषा हिंदी है, मैंने बताया था इक्कीस इक्कीस बताया था, फरवरी बताया था। अच्छा, 21 फरवरी तो भूल जाओगे लेकिन 14 फरवरी नहीं भूलोगे। तो वो कौन सा? राजस्थानी भाषा दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। राज्य, राज्य के पशु की बात करें, चिंकारा, चिंकारा और क्या है? चिंकारा और ऊंट। कौन सा? चिंकारा और ऊंट, याद रख लेना दोस्तों। अच्छा, राज्य के पक्षी की बात करें तो गोडावन, कौन सा? गोडावन। तो ये क्या नाम लिख दिया? ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, तो ये इसका मतलब ही गोडावन है, ये बात आपको ध्यान रखना। और उसके बात करें राज्य के फूल की बात करें तो रोहिड़ा, राज्य के फूल की बात करें तो रोहिड़ा है। विधानसभा अगर सीटों की बात करें तो 200 है। लोकसभा सदस्यों की बात करें तो 25 है। राज्यसभा सदस्यों की संख्या की बात करें तो 10 है। ये बात आप याद रख लेना। अच्छा, राजस्थान का मतलब होता है, राजस्थान का मतलब होता है राजाओं का क्या है? स्थान, राजाओं का स्थान, ये बात भी आप ध्यान रख लेना। अच्छा, तीन बयालीस दो उनचालीस ये क्या है? कुल क्षेत्रफल है। कितना? तीन बयालीस दो उनचालीस है। अच्छा, ये भारत के अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जाए तो कितना प्रतिशत की अगर बात करें दस पॉइंट कितना, दस पॉइंट कितना हो जाएगा, फोर्टी वन परसेंट। कितना भारत की, अगर भारत के क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो कितना हो जाएगा। अच्छा, इजराइल से कितना बड़ा है, इजराइल से कितना बड़ा है, पोलैंड से कितना बड़ा है, ये भी बता दीजिए। इजराइल से सत्रह गुना बड़ा है, ये बात आप ध्यान रख लेना। जर्मनी के क्या है, बिल्कुल सेम सा है, डिटो है, जर्मनी के क्षेत्रफल के हिसाब से है, ये बात आप ध्यान रख लेना। अच्छा, अगर बात करें राजस्थान की आकृति कैसी है, आकृति का कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। विषम कोणीय चतुर्भुज है, ये बात आप ध्यान रख लेना। कौन सी है, विषम कोणीय चतुर्भुज है। अगर बात करें राज्य खेल की, सा खेल है तो बास्केटबॉल है। भारत का मेरे को कमेंट बॉक्स में बता देना कि इसे कानूनी मान्यता प्राप्त है या नहीं, ये आपका काम है। कौन सा खेल है उसे कानूनी मान्यता प्राप्त है या नहीं। अगर आप वीडियो देखोगे ना तब समझ में आएगा कि क्या है इस क्लास के अंदर, क्या है सच्चाई है, ये बात है आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, उत्तर से दक्षिण कितना है, देखिए राजस्थान ऐसे है, राजस्थान की जो आकृति है वो ऐसे है, इस हिसाब से मान लीजिए। देखिए पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। अच्छा, मैं ये कहूं इसकी लंबाई कितनी है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसमें उत्तर से दक्षिण कितनी है, 826 किलोमीटर है। अच्छा, इधर से कितनी है, आठ छह नौ, आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। अंतर भी पूछ लिया जाए, तिरालीस किलोमीटर का अंतर है। ये बात आपको देना, बेसिक सी नॉलेज है, सारी की सारी अपने बात करेंगे। देखिए कालीबंगा अगर कालीबंगा सभ्यता की अगर बात करें तो कहां से संबंधित है, राजस्थान से संबंधित है। आपको पता है 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। और किसने खोज की थी, ये एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है, किसने खोज की थी, अमलानंद घोष ने इस खोज की थी। उत्खनन का कार्य बीवी लाल बी के थापर ने किया था, एम, एम के खरे ने किया था, श्रीवास्तव ने किया था, और 1961 से लेके उन्नीस सौ उनहत्तर तक किया था। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ग्रिड पत्ती, चेम्सफोर्ड पत्ती कहाँ से मिली है, घग्गर नदी आपको पता है हिमाचल शिवालिक की पहाड़ियां राजस्थान, राजस्थान के अंदर आती है और फिर फोर्ट अब्बास तक चली जाती है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी। एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे वो दिल्ली कांस्टेबल हो, एसएससी हो, जीडी हो, कोई भी एग्जाम हो, कालीबंगा तो क्या है, फेवरेट है। कालीबंगा फेवरेट क्वेश्चन बनता है कालीबंगा से। अच्छा, दीनहीन की सभ्यता भी कहते थे, दीनहीन की सभ्यता। ये तो क्या है, माला है, ये तो क्या है, माला है। जितनी पढ़ेंगे, जितनी ये कंठस्थ करेंगे, उतनी ही क्या है बातें, चीजें आसान होती जाएगी। तो ये मत सोचिए कि अपने ने दो बार पढ़ ली, चार बार पढ़ ली, पांच बार पढ़ ली, अरे सौ बार पढ़ ली फिर भी कम है, क्योंकि मुझे उससे खतरा नहीं जो क्या है एक बार प्रैक्टिस की है, मुझे उससे खतरा है जिसने एक ही मूव को क्या है कितनी बार प्रैक्टिस की है, सौ बार की है। तो सौ बार वाला क्या है खतरनाक आदमी होता है, ये बात याद रख लेना। तो चलिए अब अपने बात कर लेते हैं फेस्टिवलों की ओर बात कर लेते हैं। ये जो स्पेशल क्लास है ना, ये आपके लिए रामबाण साबित होने वाली है। बस जुड़े रहिए अंत तक और शेयर और क्या है लाइक भी दबा के कहिए। चलिए उसके बाद अपने बात कर लेते हैं। चलिए तो अब अपने बात करते हैं भारत के प्रमुख फेस्टिवलों की बात कर लेते हैं, फेस्टिवल की बात करते हैं। देखिए पहला जो है फ्लेमिंगो, कौन सी? फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो फेस्टिवल कहाँ का है? दुर्गम्मा फेस्टिवल कहाँ का है? तो आंध्र प्रदेश का है। ये कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है, आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश का। अच्छा, जीरो फेस्टिवल और सांकेन, जीरो फेस्टिवल और सांकेन कहाँ का है? तो ये अरुणाचल प्रदेश का है। ये दो दो मैंने फेस्टिवल लिखे हैं अरुणाचल प्रदेश का। अच्छा, बिहू, बिहू और टी फेस्टिवल। अच्छा, मेरे को आप कमेंट बॉक्स में बताओ घी फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? घी फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? अगर मेरे को, अगर मैं ये पूछूं खजुराहो नृत्य महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, ये भी बता दीजिए, ये कहाँ मनाया जाता है, तो ये दो बता दीजिए। अच्छा, पुष्कर महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, ये भी बता दीजिए। पुष्कर महोत्सव, रंगीला मेला भी बता दीजिए। अच्छा, बिहू और ये कहाँ का है? ये असम का है। कहाँ का है? असम का है। अच्छा, बिहुला और छठ पूजा। अच्छा, डूबते हुए सूरज को तो सब पर, प्रणाम करते हैं। अरे उगते हुए सूरज को तो सब प्रमाण, प्रणाम करते हैं। अगर बात हो छठ पूजा की तो क्या है, डूबते हुए सूरज को क्या है, पूजा की जाती है इसके अंदर। ये बात ध्यान रख लेना। तो ये कहाँ के हैं? बिहार के। कहाँ के? बिहार के हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, छेर छेरा हेरली, छेर छेरा हेरली फेस्टिवल कहाँ का है? एक तो छेर छेरा और दूसरा क्या है? हरेली। कौन सा? हरेली। हरेली फेस्टिवल कहाँ का है मेरे को बता दीजिए, कौन सा कहाँ का है? तो ये कहाँ का है? ये आपको पता है कहाँ का है। तो ये कौन सा, कौन सी जगह का है? ये छत्तीसगढ़ का है। कहाँ का है? छत्तीसगढ़ का। अच्छा, एक आता है बोडरम और एक आता है तरंगमेल। अच्छा, बोर्डम और तरंगमेल कहाँ का है? गोवा का है। कहाँ का है? गोवा का है। रण महोत्सव पूछ लिया जाए, पतंग महोत्सव, पतंग उड़ा पतंग उड़ा, रण महोत्सव ये कहाँ का है? तो ये आपको पता है गुजरात। कहाँ का है? गुजरात। कच्छ का रण है ना। तो सूरज कुंड और पिंजौर जो हेरिटेज फेस्टिवल है ये कहाँ का है? तो ये हरियाणा का। कहाँ का? हरियाणा का, हरियाणा फेस्टिवल। अच्छा, हरियाणा का फेस्टिवल है। अच्छा, आपसे पूछ लिया जाए, क्या पूछ लिया जाए, डूंगरी फेस्टिवल कहाँ है, कोयल जो फेस्टिवल है कहाँ मनाया जाता है, तो ये बता दीजिए हिमाचल, हिमाचल वाली, हिमाचल वाली तिखी बाली है ना, हिमाचल वाली तिखी बाली। तो ये कहाँ का है? हिमाचल प्रदेश है। डूंगरी और कोयल है ना, कोयल और डूंगरी आप याद रख लेना। अच्छा, फिर एक जो नाम आता है ओणम आता है, ये तो आप बता ही दोगे, ओणम और वल्लभ काली बोट रेस है ना, वल्लभ काली बोट रेस, ये तो आप बता ही दोगे। तो ये कहाँ है? जल्लीकट्टू। ये मेरे को जल्लीकट्टू के बारे में पूरी थोड़ी सी डिटेल के अंदर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। जल्लीकट्टू तो ये कहाँ का है? तो ये आपको पता है केरल। कहाँ? केरल।
कहाँ? केरल। तो ये अपने फेस्टिवल है, मैं एक बार थोड़ा सा रिवाइज करें। फ्लेमिंगो और दुर्गमा ये कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। अच्छा, बात करें जीरो फेस्टिवल और सांकेन ये कहाँ का? अरुणाचल प्रदेश का है। अगर बात करें बिहू फेस्टिवल, बिहू फेस्टिवल ये कहाँ का है? तो बिहू फेस्टिवल कहाँ का है? असम का है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, एक तो बिहुला और एक छठे पर्व ये कहाँ का है? बिहार का है। कहाँ का है? बिहार का है। उसके बाद अगर छेर छेरा और हरेली तो ये कहाँ का है? छत्तीसगढ़ का है। उसके बाद अगर बात करें बोडरम और तरंगबेल ये कहाँ का है? गोवा का है। रण महोत्सव, पतंग महोत्सव कहाँ का है? गुजरात का है। सूरज कुंड और कौन सा है? पिंजौर हेरिटेज ये कहाँ का है? हरियाणा का है। अगर बात करी अपनों ने डूंगरी और कोयल, डूंगरी और कोयल मैंने बता दिया हिमाचल वाली तीखी वाली है ना, तो हिमाचल का है, ये बात आपको ध्यान रखनी। ओणम महोत्सव और वल्लभ है जो काली बोट रेस है वो कहाँ का फेस्टिवल है? वो केरल का है। इतनी बातें आपको याद रखनी है। तो ये छोटी सी आज की क्लास थी। चर्चा करने को तो क्या बहुत लंबी क्लास हो जाएगी, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डेली आपको डेली प्रतिदिन देखिए इसके अंदर आपको एक तो डिस्ट्रिक्ट सॉरी एक तो राज स्टेट अपने देखेंगे पूरा का पूरा उसका विवरण, जैसे कि अपने यहाँ राजस्थान थी, कल अपने नेक्स्ट स्टेट नेक्स्ट स्टेट है उसके बारे में अपने डीप से पढ़ेंगे। फेस्टिवल सारे जो दिवस है सारे, प्रमुख संस्थान, प्रमुख जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, चाहे एग्जाम की दृष्टि से मैं कह रहा हूं जितना भी जीके बन सकता है सारा का सारा मिलेगा, लेकिन शर्त एक ही है, क्लास को क्या है शेयर करो, शेयर करोगे तभी आपको क्लास देखने को मिली। अच्छा, मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा क्लास कैसी लगी। इसके अंदर हम क्या है और बेहतर से बेहतर प्रयत्न करेंगे आपके लिए अच्छी क्लास और लाने के लिए। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम। और एक बार जरूर फिर से मैं कहना चाहूंगा कि आप क्लास को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।